अस्सलाम वालेकुम। मालकन 20 साल लड़कों की शैदाई थी। मैं भी भाग भाग कर मालकन के काम करता, लेकिन एक रात मालकन ने मुझे 5 लड़के ढूंढ कर लाने को कहा। मैंने अपने दोस्त जमा की और सबको बुला लिया। रात हुई तो मालकन सबको 5-5 हज़ार देकर बोली कि आज रात तुम सबने बारी बारी। मेरे होश उठ गए जब मालकन मालकन है जब से मुझे नौकरी पे रखा था मैं बहुत खुश था, क्योंकि वो मुझे तनख्वाह के अलावा भी रोज़ाना कभी 500 कभी 600 रुपये पकड़ा देती। पहली बार जब मालकन ने मुझे 500 का नोट पकड़ाया तो मैं तो हैरत से उनकी शक्ल देखने लगा। उन्होंने मुस्कुराकर मेरे बालों को अपने हाथों से बिखेरा और कहने लगी, देखने में तो बड़े खूबसूरत नौजवान हो। फिर कहने लगी कि तुम्हारी उम्र के नौजवान तो मुझे वैसे भी बहुत भाते हैं। मालकन की बातें कुछ ऐसी थी कि मैं दो कदम पीछे हटा था। वो तकरीबन 40 साल खातून थी, लेकिन थी बड़ी शौक मिजाज। पसंद के रंग बिरंगे कपड़े पहनती थी, हर वक्त मेकअप में रहती थी, अपनी सेहत को और फिटनेस का भी बड़ा ख्याल रखती थी। मेरी यूँ बरजस्ता पीछे हटने पर वो हंसने लगी और कहने लगी, क्या हुआ, इतना क्यों घबरा रहे हो? ये कहकर उन्होंने मेरे कांधे पर थपकी मारी और कहने लगी कि अगर और भी पैसे चाहिए हों तो बता देना, शर्माना मत। ये कहकर उन्होंने एक आंख अपनी विंग की थी और उन्हें देखता ही मैं रह गया था। ये कहकर वो मुस्कुराते हुए वहां से चले गए। मैं उन्हें जाते हुए देख रहा था। बड़ी अजीब खातून थी। उनके शौहर काफ़ी उम्र रसीदा किस्म के थे, लेकिन थे बेखतमी। 80 साल की उम्र में भी वो शख्स अपना पूरा काम कारोबार अकेला ही संभालता था। मेरे नंबर भी जाता था। उन दोनों की कोई भी औलाद न थी। मालकन अपना ज़्यादातर वक्त शॉपिंग में और दूसरी एक्टिविटीज़ में गुजारती थी, जैसे कभी किसी पार्टी में चली गई, कभी दोस्तों के साथ, कभी कहीं पिकनिक का प्रोग्राम बना लिया। ज़्यादातर वो घूमती फिरने में अपना वक्त गुजारती थी। घर पर होती तो मुलाजिमीन के साथ हंसी मजाक करती रहती। मैं एक 20 साल नौजवान था, खुश शक्ल तो था, लेकिन मेरा ताल्लुक गरीब घराने से था। गुर्बत के बावजूद मैंने बीए तक तालीम हासिल की थी, लेकिन मुझे नौकरी कहीं नहीं मिली। एक साल तक मैं मुख्तलिफ जगहों पर नौकरी ढूंढता रहा, लेकिन जब मुझे कहीं भी नौकरी ना मिली तो फिर मैंने मालकन के घर में नौकरी कर ली। यहाँ पर तनख्वाह बहुत अच्छी मिल रही थी और काम भी बहुत ज़्यादा ना था। वैसे तो सब कुछ ठीक ठाक था, लेकिन जो बात मुझे अपने मालकन की बड़ी अजीब लगती थी वो ये थी कि उसके घर में कोई भी खातून मुलाजमा ना थी। सभी मर्द हज़रात थे, वो औरत मर्दों से ही सारे काम करवाती थी। बावर्ची भी एक मर्द था, घर की सफाई के लिए भी एक मर्द मुलाजिम था और मैं घर के छोटे मोटे कामों के अलावा ज़्यादातर मेरा ये काम था कि मैं मालकन के साथ हर वक्त रहता था। वो जहाँ भी जाती थी मुझे अपने साथ लेकर जाती थी। मुझे ड्राइविंग भी आती थी, इसीलिए गाड़ी भी चलाता था। मेरी मौजें ये थी कि वो जहाँ भी जाती थी, जिस पार्टी में भी जाती थी, मुझे अपने साथ टेबल पर बिठाकर खाना पीना खिलाती थी, फिर मुझे अलग से पैसे भी दे देती थी। इसीलिए मैं उसके काम भाग भाग कर करता था। वैसे तो मेरा नाम परवेज़ था, लेकिन मालकन मुझे पप्पू पप्पू कहकर बुलाती थी।
मैं भी बड़ा खुशी खुशी मालकन के काम करता था। कभी तो मैं खुद भी मालकन से कहता कि मालकन ज़रा पान बीड़ी के पैसे तो देना। वो खुशी खुशी मुझे पाँच सौ का नोट पकड़ा दिया करती थी। एक दिन मैं मालकन के साथ एक रेस्टोरेंट में बैठा था। वो अपनी दोस्त का इंतज़ार कर रही थी जिसके साथ उन्होंने गपशप लगानी थी, लेकिन ऐन वक्त पर दोस्त ने कहा कि वो किसी ज़रूरी काम में फंस गई है, इसीलिए आ नहीं सकती। मालकन ने सुनकर बुझ सी गई थी। तो फिर कहने लगी कि चल पप्पू, आज मैं तुझसे बातें करती हूँ। वो मुझसे मेरे बारे में पूछने लगी थी। बातों के दौरान ही न जाने उन्हें क्या हुआ कि मुसलसल मेरे चेहरे पर बड़े गौर से देखने लगी और फिर कहने लगी कि जाकर दो सिगरेट लेकर आओ। ये सुनकर मुझे हैरत हुई, क्योंकि आज से पहले तो उन्होंने कभी मुझसे ऐसी कोई फरमाइश नहीं की थी। मैं गया और दो सिगरेट लेकर आ गया। एक सिगरेट उन्होंने मुझे दिया, चूँकि मैं खुद भी सिगरेट का आदी था। दिन में दो चार सिगरेट पी लिया करता था, इसलिए उनके हाथ से ले ली। हैरत का झटका मुझे उस वक्त लगा जब मालकन ने भी अपने मुंह में सिगरेट डाला और लाइटर से जलाया, तो मैं हैरान रह गया कि मालकन सिगरेट भी पीती है। मैं अपनी मालकन को सिगरेट पीते हुए बड़ी हैरत से देख रहा था। उसे देखकर ये नहीं लग रहा था कि उसने पहली बार सिगरेट पी है। वो किसी आधी सिगरेट पीने वाले की तरह से सिगरेट पी रही थी, लेकिन न जाने क्यों सिगरेट पीते पीते वो किसी गहरी सोच में जा चुकी थी। मैं अपने उसी मालकन की तरफ देख रहा था। उसकी नज़रें मुझ पर नहीं थी, बल्कि मुझसे पिछले टेबल पर टिकी हुई थी। काफ़ी देर से वो बिना आंखें झपकाए न जाने किसे देख रही थी। मैंने पलट कर देखा तो वहाँ एक नौजवान लड़का और लड़की बैठे थे। मैंने देखकर ये लग रहा था जैसे वो डेट पर आए हुए हैं। वो लड़की से अपने घर के रिश्ते लाने की फोर्स कर रही थी, लेकिन वो लड़का मुसलसल बहानेबाजियाँ कर रहा था। अपनी कम मायगी के रोने रो रहा था। मैंने गौर किया तो मालकन की नज़रें सिर्फ उस नौजवान की तरफ थी। वो मुसलसल उसे देख रही थी और साथ में ठंडी आहें भर रही थी। अपने मुंह से सिगरेट के धुएं के मरगूले भी उड़ा रही थी। आहिस्ता आहिस्ता मालकन की आंखों में मैंने नमी देखी और उसके बाद उनकी आंखें आंसू से झिलमिलाने लगी। उसने अपने हाथ की पुश्त से अपनी आंखें रगड़ कर साफ किया और फिर मेरी जानिब देखा। मैं उन्हीं की जानिब देख रहा था। जब नज़रों का तसादुम हुआ तो फ़ौरन से नज़रें चुराते हुए मुझसे कहने लगी कि सिगरेट के धुएं की वजह से आंखों में पानी आ गया, लेकिन ये नमी तो उनके लहजे में भी घूम रही थी। मैं वजह तो नहीं जानता था, लेकिन मुझे आज मालकन बड़ी दुखी दुखी सी लग रही थी, वरना तो वो हर वक्त मुस्कुराती हंसती हंसाती रहती हैं। मैंने मालकन से कहा कि मालकन घर चलें, तो कहने लगी चले जाते हैं, इतनी में क्या जल्दी है। फिर उन्होंने सामने रखी प्लेट के ऊपर से टिश्यू पेपर उठाया और अपने पर्स में एक बॉल पेन निकाला और टिश्यू पेपर पर न जाने क्या लिखा, फिर लपेट कर मुझे दे दिया और कहने लगी ये तुम्हारे पीछे जो नौजवान लड़का है इसको दे दो और इसे कहना कि मैंने दिया है। मैंने वो टिश्यू पेपर पकड़ा और उस नौजवान को दे दिया। वो मुझे देखने लगा। उसके सामने जो लड़की बैठी थी वो भी मुझे देखने लगी। वो कहने लगा ये क्या है? मैंने पीछे मालकन की तरफ इशारा किया। मैंने कहा वो मेरी मालकन है, उन्होंने दिया है। उस लड़के ने पलट कर मालकन की तरफ देखा, फिर उसने वो टिश्यू खोल कर देखा, फिर देखकर मालकन को मुस्कुराने लगा और टिश्यू अपनी शर्ट में ऊपरी जेब में रख लिया।
मुझे समझ नहीं आ रही थी कि ये सब क्या हो रहा था। आखिर वो जवान मेरी मालकन का अगर जान पहचान का कोई होता तो उठकर उसे सलाम करता या मिलना ज़रूर आता, और अगर कोई अंजाम था तो एक हसीन खूबसूरत कम उम्र दोशीज़ा के साथ बैठा हुआ वो मेरी चालीस साल मालकन को क्यों लिफ्ट करवा रहा था, जिसके ढलती उम्र के असरात उसके चेहरे पर भी दिखाई देने लगे थे। ये सारा किस्सा उस टिश्यू पेपर पर लिखे हुए जुमलों का था जो मैं नहीं जानता था कि लिखा है, जिसे पढ़कर वो नौजवान मेरी मालकन को मुस्कुरा कर देखने लगा था। और वो टिश्यू भी उसने फेंकने के बजाय अपनी जेब में डाल दिए। कहीं न कहीं कुछ न कुछ तो गड़बड़ थी। बहरहाल मालकन मुझसे कहने लगी कि चलो मेरा काम हो गया। मैं हैरान था कि उनका कौन सा काम हो गया। ये कहकर मालकन खड़ी हो गई। हम वापस आ गए। घर आकर मैं अपने क्वार्टर में जब लेटा तो मेरी आंखों के सामने वही रेस्टोरेंट वाला मंजर था। बार बार उस नौजवान का चेहरा मेरी आंखों के सामने आने लगा। मैं अभी नींद में गया भी नहीं था, जैसे मुझे ऐसा लगा कि जैसे बाहर लॉन में गाड़ी स्टार्ट होने की आवाज़ आई है। पार्किंग एरिया से जैसे ही गाड़ी स्टार्ट हुई, मैंने घड़ी की तरफ नज़र दौड़ाई तो रात के दो बज रहे। इस वक्त कौन था जो बाहर जा रहा था? मुझे नींद तो वैसे भी नहीं आ रही थी, इसीलिए उठ गया। अपने क्वार्टर का दरवाज़ा खोला और चलता हुआ लॉन की जानिब आने लगा। जब मैंने लॉन में पहुंचा तो मैंने देखा कि बड़ी तेज़ी से गाड़ी गेट से बाहर निकली थी। गाड़ी में मेरी मालकन बैठी थी और इस वक्त खुले बालों के साथ फुल मेकअप में वो अपनी उम्र से काफ़ी कम लग रही थी। मुझे हैरत हो रही थी कि वो इस वक्त कहाँ जा रही। जैसे ही चौकीदार ने दरवाज़ा बंद किया, मैं चौकीदार के पास आ गया। मैंने कहा, ये मालकन इस वक्त कहाँ जा रहे हैं? मेरी बात सुनकर उसने मुझे गुस्सीली नजरों से देखा था। कहने लगा, तुम्हें क्या लगे, तुम कौन होते हो ये सवाल करने वाले? ये सवाल तो कभी मालिक ने मालकन से नहीं किया कि वो रात में किस पहर कहाँ जाती हैं। मालकन ने कभी किसी को इतनी इजाज़त नहीं दी है कि वो उनके साथ उनके मामलात में कोई दखल अंदाजी करे। तुम कौन होते? चौकीदार की बात सुनकर मैं वापस अपने क्वार्टर में आ गया और सोचने लगा कि इसका मतलब है कि मालकन पहले भी इस वक्त बाहर जाती हैं। मालिक भी नहीं मना करते, लेकिन वो इस वक्त जाती कहाँ है, वो भी इतनी तैयार होकर। सुबह पाँच बजे के करीब मेन गेट पर गाड़ी के हॉर्न की आवाज़ सुनाई दी। मालकन की गाड़ी का हॉर्न था। मालकन वापस आई थी। पाँच बजे सुबह जब मैं घर के अंदर दाखिल हुआ ताकि आज का काम मालकन से पूछे, मगर उनको मुलाजिम कहने लगा, मालकन तो सो रहे हैं, तुम अपने क्वार्टर में जाओ, जब मालकन उठेंगी और तुम्हारा पूछेंगी तो हम तुम्हें बुलवा लेंगे। मालिक बैरून मुल्क में थे और अगर वो घर पर होते भी तो मालकन का कमरा अलग था और मालकन का अलग। शुरू शुरू में तो मुझे ये बात बड़ी अजीब लगी थी। मालिक और मालकन एक कमरे में क्यों नहीं रहते थे। फिर मैंने ये नोट किया कि मालिक ज़्यादातर बैरून मुल्क में ही रहते हैं, बहुत कम ही यहाँ आते जाते हैं और जब भी आते हैं मालकन का मूड सख्त खराब होता है। मैंने कभी भी उन्हें मालिक के साथ बैठकर हंसते हुए बातें करते नहीं सुना था। अगले रोज़ जब मैं अपनी मालकन के साथ बाहर गया तो मालकन मुझे उसी रेस्टोरेंट में ले गई जहां उस नौजवान से मुलाकात हुई थी।
इस बार जो कुछ मैंने देखा, मेरी आंखें हैरत से फटी की फटी रह गई थी। जैसे ही मालकन रेस्टोरेंट में दाखिल हुई, नौजवान एक टेबल पर बैठा घड़ी पर वक्त देख रहा था। जैसे ही मालकन रेस्टोरेंट में दाखिल हुई, इस नौजवान की नज़र मालकन पर पड़ी तो वो फ़ौरन से खड़ा हो गया और मुस्कुराने लगा, जैसे उन्हीं का मुंतज़िर हो। मालकन भी उसे देखकर मुस्कुराने लगी और मुझसे कहने लगी कि आज तुम बाहर जाकर गाड़ी में बैठ जाओ, मैं खुद ही खाना खाकर बाहर आ जाऊँगी। ये सुनकर मुझे हैरत हुई थी क्योंकि वो अगर अपने दोस्तों से मिलने आती थी तो मुझे साथ ही बिठाकर खाना खिलाती थी, कभी मुझे यूँ बाहर नहीं भेजा। मैंने कहा, जी मैडम। जैसे ही मैं रेस्टोरेंट से बाहर जाने के लिए पलटा, मेरी मालकन ने मुझे पुकारा और फिर मुझे एक हज़ार का नोट दिया। कहने लगी, बाहर जाकर खाना खा लेना। इस बार उनका लहजा बड़ा सख्त सा था और मुदाफ़ियाना भी था। ये कहकर वो उस नौजवान के पास गई, उससे हाथ मिलाया फिर सामने कुर्सी पर उसके सामने बैठ गए। दोनों ही मुस्कुराकर एक दूसरे से बातें करने लगे। बहरहाल मैं एक मुलाजिम था, इसीलिए बाहर आ गया। बाहर आकर मैं अपनी गाड़ी में बैठ गया, लेकिन मेरी भूख बिल्कुल मर चुकी थी। मैं अभी भी अपने मालकिन के मिजाज को समझ नहीं पा रहा था। वो किस किस्म की खातून थी, हमेशा नौजवान लड़कों की तरफ लपकती थी। न जाने उस टिश्यू में उन्होंने क्या लिखा था। वो नौजवान उनसे यूं मिल रहा था और उसकी खातिर उसने अपनी उस गर्लफ्रेंड को भी छोड़ दिया था, जो कि मालकिन के मुकाबले में तो कई ज़्यादा खूबसूरत और जवान थी। शायद नौजवान ने मालकिन की बस ज़ाहिरी दौलत को देखा था, जो कि मालकिन के पास बेशुमार थी। तीन घंटे बाद मालकिन वापस आई थी, बड़ी खुश थी। मुझसे पूछने लगी, तुमने खाना खाया? मैंने कहा, जी खा लिया। मैं बड़ी खामोशी से गाड़ी चलाई थी। मैंने बार बार मालकिन की जानिब देखने लगा, न जाने वो किस सोच में गुम थी, बस मुस्कुराए ही जा रही थी। जब मैंने गाड़ी बंगले के अंदर खड़ी की तो उतरने से पहले उन्होंने पर्स से दो हज़ार निकाल कर मुझे दिए। मैंने कहा, मालकिन मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। कहने लगी, आज मैं बेहद खुश हूँ, मुझे बहुत बड़ी खुशी मिली है, इसीलिए ऐसा रख लो, मैं तुम्हें अपनी खुशी से दे रही हूँ। मैंने वो दो हज़ार उनके हाथ से ले लिए। मालकिन गाड़ी से उतर कर बाहर से निकल गए। पहली बार मैंने देखा कि वो गुनगुनाते हुए घर के अंदरूनी दरवाजे की जानिब बढ़ रही थी। आज तो वाकई वो बेहद खुश थी। आज उनकी खुशी उनके चेहरे और हर अंदाज से छलक रही थी। अब मैं देख रहा था कि मालकिन रोज़ की रात के दो बजे जाती और सुबह पाँच बजे वापस आती, लेकिन एक बार मैंने देखा कि मालकिन घर वापस रोते हुए आई थी और सीधा अपने कमरे में चली गई। मैं सोच रहा था कि मालकिन को हुआ क्या था, मगर मुझे वो समझ नहीं आ रही थी। अगले रोज़ जब मैं काम के लिए लाउंज में गया तो मालकिन सोफे पर बैठी टीवी देख रही थी, लेकिन उनका ज़हन कहीं और था। बार बार उनकी आंखों से आंसू बह रहे थे। मैं काफ़ी माह से उनके साथ साथ रहता था, इसलिए मुझे उनसे कुछ उनसे अच्छी हो गई थी। मैंने कहा, मालकिन आपको क्या हुआ है, मुझे बताएं। मेरी बात सुनकर कहने लगी, पप्पू इस नौजवान ने मेरे साथ अच्छा नहीं किया। ये कहकर वो फूक फूक कर रोने लगी। मैं समझ गया था कि उस लड़के ने उनके साथ बेवफाई की है। मैंने कहा, मालकिन शौहर से ज़्यादा बेहतर कोई नहीं होता। मेरी बात पर वो रोते हुए मुस्कुराने लगी। कहने लगी, जिस औरत को शौहर की चाहत ही ना हो वो क्या करे। फिर कहने लगी, मुझे रात तक पांच लड़के चाहिए, अगर तुम मुझे लाकर दो तो मैं तुम्हें माला माल कर दूंगी।
ये सुनकर मैंने हैरत से देख रहा था। वही कहते हुए भी आंसू बहा रही थी। कहना कि इनकार मत करना, मुझे पांच नौजवान लड़के चाहिए, हर कीमत पर आज रात ही। मालकन अच्छे पैसे देने को कह रही थी और मेरे मोहल्ले में ऐसे नौजवान थे जो ये चाहते थे कि उन्हें भी ऐसा ही कोई काम मिल जाए जिनमें उनको अच्छे पैसे मिल सके। मैंने लड़कों से कहा तो वो सब के सब तैयार हो गए, लेकिन मैंने पांच लड़कों को ही मुंतखब किया और मालकन के पास ही आया। मालकन ने लड़कों को देखा तो उन्हें अच्छे लिबास दिए और कहा कि पहन कर तैयार हो जाए। वो पहन कर तैयार हो गए, मैं भी तैयार हो गया। फिर वो हम सब के साथ उसी रेस्टोरेंट पर जा पहुंची। वो नौजवान भी वहाँ पर एक टेबल पर बैठा था। मालकन को हम सब के साथ देखकर नजर पलटाना भूल गया था। न जाने क्यों मगर वो नौजवान गुस्से में था। फिर मालकन के पास आकर कहने लगा, मुझे आपसे ये तवक्को हरगिज़ नहीं थी। मालकन कहने लगी, जब तुम मुझसे अपना रिश्ता नहीं रखना चाहती तो तुम्हें क्या लगेगा मैं कौन हूँ और क्या करती हूँ। ये सुनना था कि उस नौजवान का चेहरा गुस्से से सुर्ख होने लगा। कहने लगा, जो रिश्ता मेरा आपसे है वो मेरे माने ना मानने से ख़त्म नहीं हो सकता। उसने तमाम लड़कों से कहा कि यहाँ से चले जाओ। खबरदार से दोबारा इस औरत के साथ नजर गया। वो सब लड़के मुझे घूर कर देखने लगे। मैं खुद भी नहीं समझ पा रहा था। मैंने कहा, भाई तुम कौन होते हो ये सब कहने वाले? जब मालकिन पर एतराज़ नहीं, वो नौजवान कहने लगा, मैं इनका बेटा हूँ और अपनी माँ के पास किसी भी शख्स को बर्दाश्त नहीं कर सकता। वो लड़का मालकिन के पहले शौहर का बेटा था। मालकिन की मेरे मालिक से दूसरी शादी थी। पहला शौहर गरीब था, इसलिए मालकिन ने इससे तलाक देकर पैसों की लालच में मेरे मालिक से शादी कर ली और उसके बाद बहुत दौलत में बेतहाशा थी, लेकिन वो उससे मोहब्बत और तवज्जो नहीं देता था। मालकिन बाद में पछताने लगी थी। उस दिन उन्होंने जब इस नौजवान को देखा तो अपने बेटे को पहचान लिया। उन्हें टिश्यू पेपर अपने हवाले लिख कर दिया तो वो भी उन्हें देखकर जान पहचान गया था। वो रोज़ उससे मिलने जाती थी, कहती कि वो उनके पास आकर रहने लगी थी। वो लड़का नहीं मानता था, कहता था कि मुझे ऐसी औरत के साथ नहीं रहना जिसने गैर मर्द की खातिर मेरे बाप को छोड़ दिया। इसीलिए मालकन उस लड़कों के साथ उसके सामने गई था तो वो सब बर्दाश्त न कर सके और वही हुआ। उस लड़के ने मालकन से अपना रिश्ता तस्लीम कर लिया था, लेकिन फिर भी वो उनके पास रहने नहीं आया था, अपने बाप के पास ही रहता था। हाँ, ये ज़रूर हुआ था कि वो रोज़ उनसे मिलने आता था और घंटों बातें करता था, पर मैं न जाने क्या क्या सोचता रहा। कभी कभी सच वो नहीं होता जो आंखें देख रही है और अकल सोचती है, सच कुछ और ही होता है। अगर कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो। मज़ीद इस तरह वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।